ये कैसे विचित्र मांग है गुदे ये बर्दान मांग कर तो ससूर ने स्वयम को अमर करने का उपाय कर लिया था मैंने भूलवश अपने पुत्र का डिम फोड़ा था मेरी उस भूल का दंड अरुन आज तक भोग रहा है माता पिता जब ना चाहते हुए भी अपनी संतानों को कश्ट दे बैठते हैं उसकी पीड़ा कितनी अधिक होती है ये मैं समझ सकती हूँ तो फेरियो नसूरों की कैसी भक्ती थी जो अपने ही भगवान को इतना बड़ा कश्ट दे रही थी प्रभू तो सब जानते थी गुर्दीव फिर भी ऐसा बर्दान क्यों दिया उन्होंने क्योंकि वो भोले ना थेंदे उनके लिए सब एक समान है देवदानग, मनुष्य गंधर, भूत पिशाच, पशुपक्ष, कभी किसी में कोई अंतर नहीं किया उन्होंने उनके लिए सब उनीकी संतान है और जब कोई एक संतान घंगोर तपस्या करके अपने पिदा से कुछ मांगती तो वो उसे देने में विवश हो ही जाते मौन क्यों है महादेव, वर्दान दीची तुम्हारी ये इच्छा उचित नहीं है गज मुकासूर परन्तु तुम्हे तुम्हारी तपस्या का अफल अवश्य प्राप्त होगा यदि यही तुम्हारी इच्छा है तो मैं इसे अवश्य पूर्ण करूंगा महादेव की जै हो धन्यवाद महादेव स्मरन रखना ऐसा साधारन वर्दान मांगकर तुमने अभूतपूर्फ शक्ति प्राप्त कर ली है इसकी सायता से तुम किसी का भी दमन कर सकते हो किसी पर भी शासन कर सकते हो इस श्रम्ता का अर्थ ये नहीं कि तुम्हें ऐसा ही करना भी होगा सही अर्थों में शक्ति शाली वो होता है इसे वर्दान से प्राप्त हुई शक्ति के उप्योग की ना तो आवशक्ता हो और ना ही इच्छा इसलिए मेरा सुजाव यही है गज मुखासुर इस शक्ति का उप्योग उसी स्थिती में करना जब प्रश्ण तुमारे आत्मरक्षा का हो और संकट तुमारे प्राणों का हो मैं इस मन रखूँगा मादे एक पार मेरे भाई की तपस्या भी पूर्ण हो जाए तपस्या और सेंद्र से उसका स्वर्ग छीन लेंगे हम गज मुखासुर और गजासुर साशन करेंगे स्वाल कुपर महादेव गज मुखासुर को वर्दान देने के बाद जब कैलाश लोटे तो उने पता चला मापार्वती तपस्या करने के लिए कैलाश से दूर चली गई हैं ताकि उनकी तपस्या में कोई बादा ना है ये सुनकर उनके मन का उसाफ फीका पड़ गया वो जानते थे फुत्र कामना के लिए किये जाने वाले वर्द को पूरा करने में समय लगे और देवी पारवती के बिन महादेव को कैलाश सूना लगने लगा मैं भाया विष्णू के अफ्तार क्रिष्ण जैसा ही एक बालत चाती हूँ जिसे मैं गोद में खिला सकूँ तब तो आपको पूर्णे अपृत रखना होगा देवी चाने से पहले मैं आपसे मिल के गया था पारवती आप भी चाने से पूर्ण एक पार मिल तो लेती Om Namor Narayana Om Namor Narayana Om Namor Narayana तानानाना तिरा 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 तिर प्रब आप क्यों कर्ष्ट कर रहे हैं एक नई जीवन को जन देने के प्रयास में किये गई श्रम का प्रमान देते इन हाथों को दो कर विए उस जल से प्रेम की गंगा बहाने में कैसा क्रष्ट प्रिया रही है प्रिये आप से विराह के कारण ये प्रकृति भी उदास है और इसी प्रकार मेरा मन बहुत विछलित हो रहा है ओम नमो नारायडा ओम नमो नारायडा ओम नमो नारायडा आए प्रभू झालो। वजंग रभू। झालो। झालो। ओम नमो नारायराय ओम नमो नारायराय हुआ हैँ प्रिए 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 बहन पार्वति प्रडाम भाईया अपने वरत को जिस निश्टा और भक्ती से आपने फून किया मैं उसे बहुत प्रसन हूँ भै कही आपको क्या वर्दान चाहिए मेरे मन की इच्छा तो आप अच्छी तरह से जानते हैं भाईया मैंने जब से आपके क्रिश्ण अवतार के बाल रूप के तर्शन किये हैं तब से हर शण मैं वैसे ही तुक हरने वाले सुक की वर्षा करने वाले नटखट पुत्र की कामना करती रहती हूँ मैं भी ऐसा ही पुत्र चाहती हूँ भैया जिसकी बाल लीलाएं मन मोहले जो ज्यान गुन का सागर भी हूँ और मन हर्शाने वाली गागर भी जिसके तर्शन मात्र से सारी इच्छाएं सारी मनो कामनाएं पूर्ण हो जाएं ऐसे वंदनिय पुत्र की मुझे प्राप्ती हो जिसमें आपकी कृष्ण रूप का एक अंश भी हो यही वर्दान चाहती हूँ भैया यह इच्छा केवल आपके लिए ही नहीं मेरे लिए भी सुकारी होगी भै बहुत शीगर आपको मनवांचे संतान होगी मेरा व्रत पूर्ण हुआ महादेर अब हमें ऐसा पुत्र प्राप्त होगा जो हमारे जीवन को अंतहीन प्रसंता से भर देगा मुझे आभास है प्रभू मेरे बिना आपने इतने समय तक विराखे शंट कैसे काटे होंगे पर अब मैं आपके पास आ रही हूँ प्रभू बहुत शीगर आपके दश्चन करूँगी मैं पारवती वापस आ रही नंदी सुना तुमने आज बहुत समय बात मैं इतना प्रसंद न हुआ हूँ देवी पारवती के लाश वापस आ रही और यही नहीं एक और शुप समचार भी है तेवी पारवती का वरत सफल हुआ अब शीगरी ही सखा विश्चनु के काना अवतार जैसा एक बहुती नटकट बहुती मनोहर्श शीशू केलाश परवत पे भी खिलेगा प्रभू आपको बहुत बहुत बधाई मुझे इन सभी शिवगणों को समस्त कैलाश को समस्त विश्व को बहुत बहुत बधाई मुझे समर्ण है प्रभू जब मैंने श्री कृष्ण के बालरूप के दर्शन किये थे वो कितने मनमोहक लग रहे थे मेरा तो मन था कि उन्हें अपनी पीट पर बिठा कर पूरा दिन यहां से वहां गुमाता रहूं और अब मैं बिल्कुल ऐसा ही करूंगा प्रभू मैं उस नन्हे बालक के साथ बहुत खेलूंगा उसके लिए गाना भी गाऊंगा बिल्कुल ऐसे ही आनन्द मगन होके उसके साथ निर्त्य भी करूंगा बस बस अब मैं चाहता हूँ कि हम देवी पार्वती के आने की तयारी करें वो इतने समय के बाद तपस्या करके लोट रही है याद रहें आते ही उनकी धकान मिट जानी चाहिए आप निश्चिंत रही है प्रभू मा के स्नान, भोजन, विश्राम हर आवश्यक्ता का प्रबंद मैं पहले से ही करके रखूंगा तुम सब चलो मेरे साथ तुम सब चलो मेरे साथ शीग्रा ये पारवती प्रतिक्षा का एक एक शण और भियत एक भारी लगने लगा है मुझे गजासुर के तब को पून करने जाना ही होगा वूनमा शिवार वूनमा शिवार वूनमा शिवार वूनमा शिवार वूनमा क्या कारण है संसार में इस विनाश का ये गजासुर का तब और तीवर होता जा रहा है शिष्टी में विकेट परिस्तितियां उत्पन कर रहा महातेव का ये कौन वक्त है महातेव का ये कौन वक्त है जिसके तब के प्रभाव में सारे संसार में तरही तरही मचे हुई प्रभू, ये तो बहुत प्रसन्नता का अफसर है, किन्तु आपके मुख पर चिंता की छाया, क्यूं प्रभू? कजा सुरकर तब पूरा हो गया है नंदी, पुझे उसे दर्शन देने जाना होगा पर प्रभू, अभी तो माँ आने वाली है, आप उनसे मिले बिना कैसे जा सकते हैं? उनसे मिलने की अतुर्ता तो मेरे मन में भी बहुत है नंदी यदि शीगरी मैंने गजा सुरकर तब को विराम नहीं दिया, तो इस संसार का हित भी हो सकता है अब तब तो माँ को आ जाना चाहिए था, इतना विलंभ क्यों हो रहा है उन्हें? महादीव को ये फूल बहुत पसंद है, उनके लिए ले जाती हो, उन्हें देख कर वो प्रसंद हो जाएंगे ओम नमख शिवाय रखते हम बादल इसका अर्थ है मुझे शीगरता करनी होगी अन्यता पूरी श्रिष्टी विब्दा में भी गिर सकती है गजासुर का ताप तो संसार को बिनाश के मुख्योर लेकर जा रहा है महादेव को इस संकट का निवारन शीहर ही करना होगी कजासुर का तब तेरंतर और तीवर होता जा रहा है श्रिष्टी के हर प्राणी की तरह वो भी मेरी ही संतान है मैं इस तब के भीशन ताप से उसे और जुलसने नहीं दे सकता अर्थात मुझे जाना ही होगा लंबे विरहा के बाद होने वाले मिलन की प्रसन्नता से खेले ये फूल प्रेम की कभी न समाप्त होने वाली आज से जलते ये दीव और यहां तक के मेरे प्रेय भोजन की सुगन ये सब मुझे बता रहे हैं कि महादेव ने मेरे स्वागती कितनी विशेश तयारी की है पर अंतु हो स्वेयम कहाई ओू नमा शीवाए ओू नमा शीवाए ओू नमा शीवाए शेव पारवती एक दूसरे को मिल नहीं पर क्योंकि उन्हें ग्यात नहीं कि ये विरह बहुत ही लंबा होने वाला है